बिसमिल्ला इरुक्मान इरुछीम असलाम वालेकुम ने बिसमिल्ला इसाइब क्राइब करणे करें चुनिये और भुए पुर्वार्ट वालेक्शन जाम बिसमिल्लीग अनुड़ है मैं अपना हाथ चो है उसे मैं शेक करता हूँ आपड़ना हूं, यानि कि मैं अपनी जो मस्कलर अनर्जी है वो इस स्ट्रिंग को दे रहता हूँ, इस रोप को दे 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 ता हूँ शुरू में तो यह जो रोप थी यह इसके जो पार्टिकल्स थे वो रेस्ट पर थे वो मूव नहीं कर रहे थे जैसे मैंने अपनी मस्कलर अनर्जी इसको दी है तो मुझे इसके उपर काफी सारी वेव्स जनरेट होती भी दिखाई देगी मुझे जो रोप है वो इस तरह दि जो अनर्जी को अपने जो आपको एक जर्क महसुस हो का यह यूदि आप अपने हाथ को शेक नहीं कर रहे होंगे लेकिंगे मैंने यहां पर शेक किया है और मीडियम के अंदर से अनर्जी ट्रांसफर होके आप कहा तक पूंच के तो आपका हाथ आत्रमेटिकली शेक होने शुरू हो जाएगा अब अब क्वेस्टन यह है कि जो आप अनर्जी दे रहे होते हैं अनर्जी एक पॉंट बलकि वो कम हो जाएगी जैसे आप लोगों ने यह बात नोट की होगी कि जब मैं बोल रहा हूं अगर आप मेरे पास मेरे करीब खड़े होके मुझे सुनेंगे तो आपको जादा आवाज आईगी आपको sound energy जादा मिलेगी लेकिन अगर आप मुसे दूर जाके खड़े होक उनको vibrate करवाने के लिए कुछ energy जो है चाहिए होती है तो कुछ energy उनको collide करने में जाया हो जाती है lost हो जाती है जिसका मतलब यह कि जो energy आप पर provide करें वह जाता पूरी की पूरी energy यहां तक नहीं पहुंचती है बलकि कुछ energy पीच में lost हो जाती है अब हम कैसे maximum energy को जाता जाता energy को दूसरे end तक पहुंचा सकते हैं वह दो चीज़ों पे टिपाइंड करती है एक amplitude पे Amplitude का मतलब यह होता है कि अगर मैं इस rope को जोर से शेक करता हूँ यानिकि मैं इसको जोर से अपने three-first could दॉन ना ऊंगर यहोगा कि मैं पार्टिकल्स को वर्छ उनकी mean position है यह वाली उससे ज़्याधा मैं ज़ता हो जो से जए कुरम तक के नो वे 150 बने वह थवडی बड़ी बने इसका मतलब भगा है कि आपने पॉर्टिकल चूह उनकी मीन पुस की च। यह ज़्यादा दूर तक लें तो जब आप एक वेस debate बढ़हा देते तो उससे भी जो energy है वो ज्यादा transfer होती है from one point to another point ये first तरीका होगा energy को ज्यादा transfer करने का second तरीका ये है कि आप frequency बढ़ा दें frequency का मतलब होता है कि आप एक second के इंदर ज्यादा number of waves produce करें ये तो आपने जोर सकना था ये आप तरी सकरें यानिकि एक second में ज़्यादा तफ़ा आपने हाथ को shake करेंगे तो क्या होगा आपके रोब के इंदर number of waves ज़्यादा produce होंगी ठीक है तो इस तरीके से हमने ये देखा कि जो number of आपके पास जो energy है वो amplitude पर depend कर रही होती है और frequency पर depend कर रही होती है अगर amplitude बढ़ा देते हैं तो energy transfer बढ़ जाएगी अगर आप frequency बढ़ा देते हैं तो उस तो आपके जो energy है वो बढ़ जाती है ठीक हो गया यह first experiment था second experiment है कि एक point आपने एक point लेना है point के इंदर आपने एक तरफ तलाप लें पानी का या तलाप में जाएं उससे किनारे खड़े हो जाएं उसके एक किनारे में आप ढ़कन रख दें कॉर्क रख दें ठीक है और दूसरे किनारे आप एक stone थो करें ठीक है जब आप stone थो करेंगे तो क्या होगा stone के around waves generate हो जाएंगी इस तरह की इस shapes में ठीक है और आपको लगे आपको पता चेलेगा कि आपने stone तो एक end पर थो गिया था लेकिन दूसरे end पर जो कोगा वो up and down move करें शुरू हो जाएगा आप यह उसको disturb नहीं किया बलकि आपने तब सिर्फ stone दूसरे end पर थो गिया था न तो यह क्यों move बने शुरू हो गया है जो यहां पर waves generate हुई है आपने जब stone फैंका था इस पानी के अंदर तो इन waves ने उस energy को अगली wave तक ट्रांसफर किया है और ultimately यह wave जो energy है वो cork के नीचे तक ले गई है ठीक है अब waves basically जो energy लेके जारी है वो तो left to right लेके जारी है इस direction में energy transfer हो रही है तो आपने यह देखा कि आपने पॉर्ण के एक किनारे में stone फैंका था जबके दूसरे किनारे में जो धक्कन है वो up and down move करने शुरू जाता इसका मतलब यह है कि water waves ने one point से दूसरे point तक energy को transfer करवा दिये हैंस हम यह conclude करते हैं कि water waves है वो energy transfer करती है without transferring matters और इसमें भी इसी तरह है देखिए यहां पर कोई particle जो है वो travel नहीं कर रहा है यह जो particle यहां पर मुझूद है यह इधर ही vibrate करेगा ऐसा नहीं कि particle यहां पर पहुंच जाएगा यह इधर ही vibrate करेगा यह बस अपनी energy जो है energy transfer करती है जबकि matter transfer किये बगहर ही energy transfer कर देती है ठीक है तो यह हमारा topic था waves as a carrier of energy अब second topic है जो next topic है वो है जी topic number 10.5 ripple tank ripple tank की पहले हम construction देख लेते हैं कि इसको हम लोग ने चार major चीज़ें है फर्स चीज़ है कि हमने एक rectangular tray लेना है जो इसकी bottom glass से बनी वी हो ठीक है जैसे यहां पर मारे पास एक rectangular tray है यह बड़ा सा और इसकी जो bottom है वो हमने glass से बनाए वी है जो नीशे वाली bottom है वो glass material की है फिर second हम लोगों ने एक vibrator लगा देना है vibrator यानि कि paddle जो wave produce करेगा vibrator क्या है बैसकर एक oscillating electric motor है एक vibrating electric motor है जो यहां पर हमने attach की हुई है यह oscillating electric motor यह क्या करती है बैसकर यह oscillate करती है जिससे और हमने इस तरह लगाना है कि oscillating electric motor है वो wooden plate की उपर fix करनी है उसको यह देखें ब्राउन कलर का wooden plate है और इस तरह से लगानी है कि उसके जो निच्छी surface है वो water को touch हो रही हो ठीक है यह oscillating paddle आपने देखें लेवल भी किया है वो उसके कुछ surface है water को touch हो रही है ताकि जब रूटेट करें oscillate करें तो water के इंदर waves generate हो जब हम उसको electric motor है उससे जब हम on करेंगे power supply देंगे और से on करेंगे तो क्या होगा basically water के इंदर waves generate होने शुरू हो जाएंगी यह हमारे दो च नीचे एक screen रख देने है या paper रख देना जैसे यहाँ पर रहने रखा रहे है तो जब waves चलेंगी तो आप क्या करेंगे आपको जो paper है इसके उपर आपको image नजर आएगी lamp के थुरू आप paper के उपर waves की image देख सकेंगे इस तरीके से जो है यह इसके construction है हम इसको बना रहे हो होते हैं अच्छा जब आप इसको on करेंगे तो क्या होगा basically आपको जो waves नजर आएगी ना waves जो यहाँ पर बनेगी इसके इंदर वो आपको paper के अंदर crust and truff show हो रहे होंगे और इस form में show हो रहे होंगे कि कुछ आपके बाल bright lines होंगी जबकि कुछ आपके बाल dark lines होंगी ठीक आपको कुछ इस तरह से इमीच नजर आएगी यह अगर paper है तो यह आपके पास straight wavefronts होंगे इस तरीके से straight wavefronts आपको इस तरह waves के जो है आपको नजर आ रही होंगी ठीक है कुछ dark है अब यह जो मैंने red line draw किया आप समझें यह dark waves है और जो आपके पास blank जग है आपके पास light है ठीक है और यहां से लेकि यहां तक जो distance होगा वो lambda के लाएगा यहांने कि एक crust लेकर दूसर crust तक तो आप समझें जो bright images है वो crust है जबकि जो dark है वो आपके बास crust है तो इस तरीके से आपको paper के उपर जो waves की images है वो show हो रही होंगी ठीक है अब next हम लोग क्या करते है next हम इन ही वो जो water waste produce हो रही है इसी water tray यह rectangular tray के इंदर हम एक barrier डग देत है ठीक है जी क्या करना है हमने barrier रख देना है ठीक है अब अगर मैं water waves के समने को barrier रखूंगा तो क्या होगा water waves उस barrier के साथ टकरा कर reflect कर जाएंगी ठीक है अब अगर मैं उस barrier को किसी angle पर रखता हूँ याना कि straight नहीं रखता मतलब मैंने अगर देखें first case में मुझे barrier को ऐसे रखना है straight जब मैं straight रखूंगा तो water waves आएंगी यहां पर टकराएंगी और reflect कर जाएंगी अब second case में मैं क्या करता हूँ मैं barrier को एक angle पर रखता हूँ यानि कि मैं barrier को इस तरीके से रखता हूँ ऐसा करके ठीक है जब मैं इस तरीके से barrier को रखूंगा तो water waves जबा कि इसको पर strike करेंगी तो वो law of reflection को follow करेंगी law of reflection क्या होता है कि angle of incidence equals to angle of reflection इसको समझते हैं दखिए यह आपके wave fronts है ठीक है आपने उन waves के आगे एक angle पर एक barrier रख दिया है कोई भी barrier आप रख सकते हैं एक stick रख सकते हैं कुछ भी रख सकते हैं जब यहां पर water waves आएंगी देखिए मै normal क्या होता है normal basically अगर आप किसी भी surface के perpendicular कोई line draw कर दें यानि यहां पर surface medium की यह है ना barrier की जो surface है वो यह है अगर आप इसके perpendicular line draw कर दें तो वो normal के लाती है तो जो incident wave है वो इस normal से जो angle बनाएगी यह से हम बोलते है angle of incidence ठीक है इस case में जो angle of incidence होगा वो angle of reflection के equal होगा यानि कि आपकी जो waves है वो law of reflection को follow कर रही होगी देखिए यहां पर यू incident wave आईए इस barrier साथ टकराएगी और नीचे downwards direction में वो reflect कर जाएगी और इसमें जो angle of incidence है और angle of reflection जोनों equal हो जाएगी ठीक है तो definition के आपनती है reflection की when waves moving in one medium falls on the surface of another medium they bounce back into the first medium such that angle of incidence equals to angle reflection तेखिए water waves इस medium में move कह रही थी water पे मूफ कह रही थी जब आगए आपने आगे barrier रखा है तो next medium में साथा के टकराएगी है तकरा के तकराने के बाद तो bounce back कर गी है इस तरीके से किया है उन लोगों ने उन waves ने जो angle of incidence है वो angle of reflection के equal आजए तो इसको हम बोलते है reflection of waves अच्छा अब next है जी हमने एक ripple tank मतलब उसी ripple tank के इंदर हमने एक block को submerged कर देने है ठीक है जो ब्लॉक को समझ करेंगे ना तो जो ब्लॉक की ऊपर पानी होगा ब्लॉक का मतलब आप कोई ब्लॉक की ऊपर रखते हैं कुछ भी रखते हैं उसके उपर जो पानी आएगा ना वो shallow water होगा तबकि जो बाकी सारी जगों पर पानी डीप होगा क्योंकि आपको पता है जब आप ब्लॉक रखेंगे तो कम हाइट हो जाएगी ना तो उसके बाद जो पानी आएगा वो shallow water होगा थोड़ा सा ही पानी होगा उसके उपर तो हम कहेंगे वो shallow water है ना कि उसकी depth कम है बाकी सारी जगों पर हमारे पास deep water होगा ठीक है और आपने यहां पर एक straight wave generator रखा है जिससे आप wave को generate कर रहे हैं अब यह सारी जगा ब्लॉक यहां पर आपने ब्लॉक रखा वा था तो यह partition यानि कि boundary बन जाएगी deep water और shallow water की दर्यान ठीक है अब यहां से आप waves generate कर रहे है तो यह waves जो है यूँ travel कर रहे हैं यह wave है फिर यह wave है फिर आगे आपके बाद boundary आ जाती है फिर यह waves इने doing है अब क्योंकि यह shallow water है और यह deep water है तो आपने यह note करना है हम लोग यह देखने चाहरे हैं कि जो water wave की speed है जब वो deep water shallow water में जाती है तो उनके पर क्या effect पड़ता है बिसके जो speed of waves है ना वो medium की बहुत सरे properties के उपर depend कर रही होती है जिनमें से एक property depth of the medium है यहाँ पर यह वोटर की depth कितनी है उसके उपर speed of the wave depend कर रही होती है जितनी ज्यादा water की depth होगी उतना ज्यादा wave की speed होगी यानि कि अगर हम deep water की बात करें तो यहाँ पर wave की speed है वो highest ह होगी यहाँ पर shallow water है यानि कि water की depth कम है तो यहाँ पर water की speed कम होगी low होगी इसी तरही के से water की speed change हो रही है इसी तरही कि water waves की wavelength भी change होगी देखिए यहाँ पर जो water waves की wavelength है वो लेड़ा 2 आपको मैंने शोग की विए वह देखें कितनी थोड़ी है इसका मतलब यह है कि जब पानी डीप वार्डर से शेलो वार्टर की तरफ ट्रांसफर होता है तो ना सिर्फ उसकी स्पीड काम हो जाती है बलके उसकी वेवलेंद भी काम हो जाती है लेकिन जो फ्रिक्व यह लेकिरते हैं कि हम वह जो आपके बाश ब्लाक है उससे हम एक उस पर एक अगल परख देते हैं क्य स्वाहा लागर में आंचल पर यह औरहने। shallow water हो जाएगा अब जो यहां से water waves आएंगी यह जो water waves आ रही है यह इस boundary बेट टकराने के बाद अपनी original position से divert हो जाएंगी यानिकि वो reflect हो जाएंगी अपनी जो direction है उसे change कर देंगी ठीक है इस case में देखें आपके पास यह reflection है यह उसका wavelength है और उसके बाद भी जो आपकी जो waves है वो करीब करीब होती जा रही है यानिकि डीप water में wavelength जादा है और जब दूसरे मीडिया में shallow water में आती हैं कि जो wavelength हो कम हो जाती है यह बात हो में पता है और secondly यहां पर देखें जो आपक propagation है यानिकि incident wave जो है ना यह जो ब्लैक रगे में लाइन ड्रॉक यह आपकी incident wave है यह जब इस medium पर आगे strike करती है बांडरी एच के साथ किसी एंगल पर तो क्या होगा वो reflect करेगी और जो आपके बास यह जो wave बनी है ना यानिकि आपने यह नोट करना है कि यहां पर देखें wavefronts straight है इस case में यह जो wave आ रही है यह इन wavefronts के perpendicular है यानिकि यह देखें यह वर्टिकल आपने ड्रॉक यहां पर यहां पर आपकी जो यहां पर रिफ्रेक्ट करगी है लेकिन उसके बावजूद जो यहां पर रिफ्रेक्टिट वे है यह इनके perpendicular ही रहेगी तो इसका मतलब यह है कि direction of propagation होगी that would always be normal to wavefronts ठीक है यह जो wave की propagation हो रही है वो इन wavefronts के perpendicular रहा यानि के normal है तो reflection क्या होती है फिर when a wave from one medium यहां पर देखिए डीप वाटर से जब एक wave inter होती है second medium में जो कि यहां भी आपने boundary रखी हुए shallow water में जा रही है तो वो और इसकी some angle पर इंटर होती है क्योंकि आपने boundary को angle पर रखा हुए direction of travel changes direction of travel जो होती है वो change हो जाती है अब उससी direction में move नहीं करेगी बालकि उसकी direction है वो change हो जाएगी इसको क्या बोलते है definition of reflection है इसको reflection बोलते है next जो concept है वो diffraction का है इसमें हमने क्या करना है ने ripple tank के इंदर जो हमने waves generate की है स्टेट वेफ जनेरेटर से हमने उसके आगे waves के आगे दो obstacles रख देने हैं ठीक है मैंने 2 obstacles रख दी है और इन 2 obstacles की दर्म्यान obstacles भी बोल सकते हैं आप state भी बोल सकते हैं इनकी दम्यान जो gap होगा वो आपने इतना रखना है जितने ही आपकी waves की दम्यान यानि कि इन दोनों का जो wavelength और जो बीश में gap वो comparable हो मतलब मिलता जुलता हो ठीक है तो उस case में क्या होगा जब आपकी waves इस state के जो gap में से घुजरेंगी तो वो bend हो जाएंगी वो diffract हो जाएंगी bend होने का मतलब यह है कि वो यहाँ पर bend होके पूरे तमाम जो आपका जगह है वहाँ पर spread कर जाएंगी और इनकी जो shape है पहले तो वो straight थी ना वो straight नहीं रहेंगी बल्पि उनको semi circular pattern बन जाएंगा देखिए semi circle बना रहे है half circle बना रहे है तो यह half circle बन ज है कि जब आप slits का gap कम करेंगे तो waves जादा bend करेंगी अगर आप slit का gap जादा करेंगे तो waves कम bend करेंगे वो कम spread होंगी diffraction क्या होती है फिर the bending और spreading of waves around sharp edges और corners of obstacles और slit is called diffraction यानि कि जो waves की bending या spreading किस के round यह जो slit है इसके corners के round या इसी gap के round उसे हम diffraction बोलते है तो हमारा आज की topic complete होगया chapter 10 हमने complete कर लिया है अगर आपको बूरे chapter number 10 में कोई भी mistake कोई भी question आपको मिलता है हमने exercise भी कर लिये और question answers भी की है conceptual questions भी कर लिये है numericals भी कर लिये है अगर आप किसी भी टॉपिक में कोई भी कंस्रीयन है कोई भी मस्टा है तो आप कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं अपना देज दरा ख्याल रखेगा